आप देख रहे हैं India Public Khabar और मैं हूं आपके साथ अर्जिता। पूरे देश में चुनावी मौसम की पुरवैया के बीच खासकर महाराष्ट्र और झारखंड में विधानसभा चुनाव की गहमा-गहमी साफ महसूस की जा रही है। एक तरफ महाराष्ट्र में bjp, शिंदे गुट वाली शिवसेना और अजित पवार वाली एनसीपी के Mahayuti गठबंधन के साथ-साथ congress, उद्धव ठाकरे के गुट वाली शिवसेना और शरद पवार के गुट वाली एनसीपी के महाविकास अघाड़ी गठबंधन ने अपने घोषणा पत्र तो जारी किए ही, लेकिन इस बीच गृह मंत्री Amit Shah ने Mahayuti की तरफ से मुख्यमंत्री के चेहरे को लेकर ऐसा बयान दिया है जिससे महाविकास अघाड़ी में हड़कंप मच गया है और अब तमाम तरह की अटकलें भी तेज हो गई हैं। दावों के अस्त्रों और बयानबाजियों के तीखे तीरों के बीच अब वादों की बौछार चुनावी राज्यों में सभी पार्टियों की ओर से की जा रही है। झारखंड और महाराष्ट्र में विधानसभा चुनाव के दंगल के बीच अब चुनावी वादों को अमली जामा पहनाने के प्रॉमिस के साथ ही एनडीए और इंडिया गठबंधन के बीच का ये महासमर और भी ज्यादा दिलचस्प मोड़ अख्तियार कर चुका है। कई लोक लुभावन वादों को पूरा करने के दावों के साथ दोनों ही गठबंधन अब अपने मैनिफेस्टो के सहारे जनता के बीच अपनी पार्टी को जनता का सच्चा हितैषी साबित करने के साथ ही अपने अपने कॉम्पिटिटर की रणनीति को धुआं करने में लगे हैं और जनता का दिल जीतने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। इसी कड़ी में महाराष्ट्र चुनाव के मद्देनजर फिलहाल राज्य की सत्ता में काबिज Mahayuti गठबंधन में शामिल bjp की ओर से संकल्प पत्र जारी कर दिया गया है और इसी दौरान गृह मंत्री Amit Shah ने Mahayuti के सीएम फेस को लेकर एक बड़ा खुलासा करने के साथ ही बड़ा ऐलान कर दिया है, जिसके बाद Mahayuti के साथ ही महाराष्ट्र की राजनीति में हलचल काफी बढ़ गई है। केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah, डिप्टी सीएम devendra fadnavis और केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल ने आज महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव 2024 के लिए भारतीय जनता पार्टी का संकल्प पत्र जारी किया है। इस चुनावी घोषणा पत्र में bjp ने राज्य के विकास के लिए कई महत्वपूर्ण वादे किए हैं, जिसमें रोजगार, शिक्षा, स्वास्थ्य और किसानों की भलाई पर खास तौर पर जोर दिया गया। इसके अलावा पार्टी ने बुनियादी ढांचे के सुधार, महिला सुरक्षा और कानून व्यवस्था को मजबूत करने का भी वादा किया। वहीं इसके बाद Mahayuti के सीएम फेस को लेकर चल रही तमाम अटकलों और कयासों पर ब्रेक लगाते हुए अपने संबोधन में गृह मंत्री Amit Shah ने बड़ा बयान दिया और साथ ही इस दौरान उन्होंने शरद पवार पर भी निशाना साधा। देखिए गृह मंत्री Amit Shah ने Mahayuti के मुख्यमंत्री पद के दावेदार को लेकर क्या कुछ कहा।
सबसे पहले आपने जो पूछा मुख्यमंत्री का सवाल, इसका मैं जवाब दे दूं, क्योंकि काफी लोगों के हाथ जो खड़े हुए हैं उसके बाद खड़े नहीं होंगे।
अभी महाराष्ट्र में युति सरकार का नेतृत्व एकनाथ शिंदे जी कर रहे हैं। एकनाथ शिंदे जी हमारे मुख्यमंत्री हैं और चुनाव के बाद मुख्यमंत्री कौन होगा, तीनों पार्टियां इकट्ठा बैठकर इसका तय करेगी। हम शरद पवार जी को कोई मौका नहीं देंगे। चुनाव के बाद जब भारतीय जनता पार्टी साथी दलों से बात करेगी, उस वक्त जरूरत पड़ी तो हम जरूर बताएंगे कौन प्रिय व्यक्ति।
यानी Amit Shah ने साफ कर दिया है कि अभी तो मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे हैं, लेकिन चुनाव के बाद सभी बैठकर इस पर विचार विमर्श करेंगे। अब यहां गौर करने वाली एक और बात है कि Mahayuti के सत्ता में आने के बाद सीएम कौन होगा ये अभी साफ नहीं है, लेकिन इससे पहले भी Amit Shah ने बातों ही बातों में devendra fadnavis को अगला सीएम होने के संकेत दिए थे, जिसको लेकर जबरदस्त तरीके से चर्चा तेज हो गई थी। बीते शुक्रवार को गृह मंत्री Amit Shah ने इस तरफ इशारा किया था कि राज्य के अगले सीएम devendra fadnavis बनाए जा सकते हैं। Amit Shah ने सांगली जिले के शिराला में एक चुनावी जनसभा को संबोधित करते हुए कहा था कि राज्य में उत्तर महाराष्ट्र हो, कोंकण हो, विदर्भ हो या मुंबई, हर जगह लोग चाहते हैं कि Mahayuti की सरकार लानी है और devendra fadnavis को जिताना है। वहीं फडणवीस का नाम सामने आने के बाद में Mahayuti की ओर से अगले CM Face के नाम की सियासी हलकों में चर्चा शुरू हो गई। हालांकि कुछ वक्त पहले खुद devendra fadnavis ने पहले ही क्लियर कर दिया था कि चुनाव के बाद हालात को देखकर बड़े नेता ही CM Face तय करेंगे। एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान जब devendra fadnavis से पूछा गया था कि आगामी चुनाव में Mahayuti, जो कि महाराष्ट्र में एनडीए गठबंधन है, उसका CM Face कौन होगा, तो इस सवाल का जवाब देते हुए devendra fadnavis ने कहा था कि हमारे मुख्यमंत्री तो यहां बैठे हैं। हालांकि उन्होंने इस दौरान किसी का भी नाम नहीं लिया। वहीं कार्यक्रम के दौरान eknath shinde ने भी इस मुद्दे पर सीधे तौर पर कोई बात नहीं की। उन्होंने कहा था कि सरकार का दो साल का काम और प्रदर्शन ही गठबंधन का चेहरा है। इधर Mahayuti में मुख्यमंत्री के चेहरे को लेकर फिलहाल कुछ भी खास बगावत जैसे सुर तो नहीं बुलंद होते दिख रहे, लेकिन एक कंफ्यूजन जैसी स्थिति यहां जरूर नजर आती है। तो उधर विपक्षी गठबंधन महाविकास अघाड़ी में मुख्यमंत्री के चेहरे को लेकर बयानबाजी कुछ अलग ही दिशा लेती दिख रही है। बीते दिनों महाविकास अघाड़ी में चल रही CM Face की अटकलों को लेकर congress की ओर से जवाब आया था, जिसमें congress की ओर से congress के राज्यसभा सांसद और पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव जयराम रमेश ने कहा था कि ये कौन बनेगा मुख्यमंत्री प्रतियोगिता नहीं है, बल्कि महाविकास अघाड़ी की सरकार बनाने की लड़ाई है। चुनाव के नतीजे आने के बाद गठबंधन मिलकर सीएम पद को लेकर फैसला करेगा। वहीं कुछ दिन पहले एक इंटरव्यू के दौरान शिवसेना उद्धव ठाकरे गुट के नेता आदित्य ठाकरे ने अपने पिता उद्धव ठाकरे के सीएम चेहरे को लेकर बयान देते हुए बड़ा दावा किया था। उन्होंने मुख्यमंत्री चेहरे के सवाल पर कहा कि विश्वासी चेहरों में उद्धव ठाकरे आगे हैं।
आदित्य ठाकरे ने कहा था कि उद्धव ठाकरे के चेहरे पर किसने नहीं कहा है। देखिए, जितने भी सर्वे हैं, ट्रैकर हैं, उसमें यही आ रहा है कि कोई विश्वासी चेहरा है जो राज्य के बारे में बातें कहता है तो वो उद्धव ठाकरे हैं। उन्होंने आगे कहा कि हम यही कहना चाहते हैं कि ये लड़ाई कोई निजी महत्वाकांक्षा के लिए नहीं है, ये लड़ाई महाराष्ट्र की है, हम स्वार्थी नहीं हैं। इसके अलावा हाल ही में इंटरव्यू के दौरान जब शरद पवार से पूछा गया कि महाविकास अघाड़ी की तरफ से उद्धव ठाकरे या किसी को CM Face के तौर पर प्रोजेक्ट क्यों नहीं किया गया, तो इस पर शरद पवार ने कहा था कि इसकी जरूरत नहीं थी, क्योंकि हमारा कॉम्बिनेशन चुनाव लड़ने के लिए है, चुनाव जीतने में कोई समस्या ना आए इसलिए हमने ये फैसला किया। चुनाव में जिसके जितने उम्मीदवार ज्यादा जीतेंगे उसी के अनुसार फैसला लिया जाएगा। उद्धव ठाकरे मुख्यमंत्री रहे थे तब भी किसी ने कुछ नहीं कहा था, मैंने खुद उनका हाथ आगे बढ़ाया था। यहां आपको बता दें कि महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव के लिए भारतीय जनता पार्टी के साथ साथ महाविकास अघाड़ी ने भी अपना घोषणा पत्र जारी कर दिया है। bjp ने जहां महिलाओं के लिए इक्कीस सौ रुपए हर महीने देने का वादा किया है, तो वहीं महाविकास अघाड़ी ने महालक्ष्मी स्कीम के तहत तीन हजार रुपए प्रति माह देने की घोषणा की है। दोनों ने ही किसानों के लिए कर्ज माफी का भी ऐलान किया है। तो चलिए जानते हैं bjp और महाविकास अघाड़ी के घोषणा पत्रों की बड़ी बातें क्या है। सबसे पहले bjp के संकल्प पत्र की बात करें तो इस संकल्प पत्र में कहा गया है कि लाड़की बहन योजना के तहत महिलाओं को इक्कीस सौ रुपए प्रति माह दिए जाएंगे। इसके अलावा किसानों का कर्ज माफ करेंगे और सम्मान राशि को बढ़ाकर पंद्रह हजार रुपए किया जाएगा। वृद्धावस्था पेंशन पंद्रह सौ रुपए से बढ़ाकर इक्कीस सौ रुपए की जाएगी। दस लाख विद्यार्थियों को दस हजार रुपए मासिक समर्थन राशि दी जाएगी। साथ ही पच्चीस लाख रोजगार के नए अवसर पैदा किए जाएंगे। आंगनवाड़ी और आशा सेवकों को पंद्रह हजार रुपए मासिक मानदेय मिलेगा। वहीं दो हज़ार सत्ताईस तक महाराष्ट्र में पचास लाख लखपति दीदी बनाने का लक्ष्य भी इस मैनिफेस्टो में रखा गया है। अक्षय अन्न योजना के तहत गरीब परिवारों को हर महीने मुफ्त राशन मिलेगा। वहीं महाविकास अघाड़ी के घोषणा पत्र में ऐलान किया गया है कि महालक्ष्मी स्कीम के तहत महिलाओं को हर महीने तीन हजार रुपए दिए जाएंगे। महिलाओं को बसों में फ्री यात्रा की सुविधा मिलेगी। पांच सौ रुपए में गैस सिलेंडर दिया जाएगा और साल में छह सिलेंडर मिलेंगे। इसके साथ ही किसानों का तीन लाख रुपए तक का कर्ज माफ किया जाएगा। सत्ता में आए तो महाराष्ट्र में जातिगत जनगणना कराई जाएगी। इसके अलावा आरक्षण की सीमा को भी पचास फीसदी से ज्यादा करने की योजना congress ने अपने घोषणा पत्र में की है। बहरहाल महाराष्ट्र की दो सौ अट्ठासी विधानसभा सीटों के लिए बीस नवंबर को वोट डाले जाएंगे और नतीजे तेईस नवंबर को घोषित किए जाएंगे। और यहां महाविकास अघाड़ी गठबंधन का सीधा मुकाबला सत्तारूढ़ Mahayuti गठबंधन से है।
ऐसे में महाविकास अघाड़ी में चल रही सीएम फेस को लेकर पशुपेश की स्थिति के बीच केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah के बयान के पीछे छिपे सियासी समीकरण भी तलाशे जा रहे हैं। Mahayuti में bjp के अलावा शिवसेना, शिंदे गुटवाली और अजित पवार की एनसीपी भी शामिल है। अजित पवार फिलहाल डिप्टी सीएम है, पर वो कई बार मुख्यमंत्री बनने की इच्छा इनडायरेक्टली ही सही लेकिन जता चुके हैं। ऐसे में Amit Shah के बयान से माना जा रहा है कि अगर bjp की परफॉर्मेंस अच्छी होती है तो पार्टी अपना सीएम भी बना सकती है, जो कि पॉसिबली devendra fadnavis हो सकते हैं, क्योंकि गठबंधन की राजनीति में महाराष्ट्र के पूर्व सीएम devendra fadnavis को इस बार डिप्टी सीएम के पद से ही संतोष करना पड़ रहा है। फिलहाल इस पूरे मुद्दे पर आपकी क्या राय है कमेंट में लिखकर जरूर बताएं। महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव से जुड़ी तमाम लेटेस्ट अपडेट और देश दुनिया की बाकी खबरों के लिए बने रहें india public khabar के साथ। हमारे YouTube Channel को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें।